तो cuidado, कसा लिए आप सभी का स्वागत है आप सभी का Welcome है आज के सुप्यारे से S gossip lesion में आज के बहुत ही सांदार्षी सत्र में और आज वी ऐ चल्डही चीयों को डिसकस करेंगे थोड़ी से लेट होए लेकिन उसको को लेकरर यह आप टेंसर नहाılar dalam इतना बड़िया कंटेंट आज की क्लास में करा दूँगा उतना ही बहेंकर आपको ठीक है चलो एक एकर के चीजों को सुरुआत करेंगे बहुत सारे टॉपिक्स हैं GKGS के जिनको लेकर के हम लोगों को सुरुआत करनी है ठीक है तो एक बार स्टार्ट करेंगे प्रोपर बहुत सारा कंटेंट है बहुत सारी चीजे हैं अलंकि आज की क्लास का मैं आपको मुद्दा बता दू दो तरीके से क्लास हैं एक तो मैंना अपके लिए q Horse and type कर लिए है एक तो मैंना आपके लिए क्या कर लिया है Q Mole तो मैंना अपकी साथ उपनि दो चबीस अगस्त के साथ 7, गर मैं उपको यह बता दू चबिस अगस्त के साथ 7, 24 अगस्त की पहली मी shift महें और दूसी shift में जो male और female वाला concept था और 26 अगस्त का जो TGT का paper था वो बाला और ये जो एक से 5 वाला paper था और ये भी जो एक से 5 वाला paper था इन सभी के जितने भी GK और GS के आए हुए सभी प्रस्ण है उन सभी को मैंने type कर लिया है TRE 1.OK कौन से? TRE 1.OK और TRE 2.OK ठीक है भी या तो पहले तो आपके लिए एक ये खास बात है आप देख रहे हैं यहाँ पर बहुत सारे इतने सारे questions है जिनको मैंने आपके लिए type करके रखा हुआ है इनको हम आपके लिए discuss करेंगे लेकिन पहले हम क्या पढ़ेंगे पहले हम कुछ बहुत रिन content भी पढ़ने की सुरुवात करेंगे जो exam point interview सो बहुत ज़्यादा महत पुन है एक एक करके content को पढ़ने की सुरुवात करेंगे जहां पर हमने download करके पूरा content ले रखा है तो सबसे पहले हम जिस topic को discuss कर रहे है आज की class में जो आपकी परिक्षा के लिए बहुत ज़्यादा महत पुन है जहां से सवाल पूछे जाते हैं वो हैं प्रमुक दिवस प्रमुक दिवस को ले करके हमेशा से आपके paper में एक सवाल बनता ही बनता है तो इनको थोड़ा सा आप इनको समझ की चलिएगा यहाँ पर यह बहुत महत पूर्ण content है तो एक बार आप इसको समझते हैं यहाँ ठीक है यह करके आप copy निकाल लीजे और लिखने का नम्मर लगाईगा जैसे कुछ महत पूर्ण दिवस हैं जो आपके paper में पूछे जाते हैं अब कौन-कौन से हो महत पूर्ण दिवस हैं इनको थोड़ा से एक बार यहाँ पर समझते हैं आपकी screen पर कुछ महत पूर्ण दिवस दिए हैं तो आप इन महत पूर्ण दिवसों को यहाँ पर समझना ठीक है भी या एक बार देख लिए आपकी screen पर यहाँ पर कुछ महत पूर्ण दिवस दे रखें ठीक है तो अगर यहाँ पर आप देखोगे जैसे तो इन में से जो अधिकांस दिवस हैं वही आपके paper में बन जाएंगे थोड़ा समझो टाइम देना जाएंगे जाएंगे तो जैसे यह सवाल आपके paper में पूछा जाता है कि यह वताईए 9 जनवरी को कौन सा दिवस मना जाएगा तो आपको पता है कि प्रवासी भारती दिवस मना जाता है जब गांदी जी दक्षिन अफरीका से भारत वापस लोटे थे जब गांदी जी दक्षिन अफरीका से भारत वापस लोटे तो उसके लिए ध्यान रखना उसके उसमें और जो कौन सा दिवस मना जाए गया उसका नाम था प्रवासी भारती दिवस कौन सा दिवस था वह जो जो दिवस था उस दिवस का नाम क्या था उस दिवस का नाम था प्रवासी भारती दिवस ठीक है या याद रखना है दूसरा अगर हम बात करेंगे तो 12 जनवरी को जो दिवस मनाय जाता है उसको लोग कहते है राश्टरि यवार्ड दिवस कहते है निशनल youth day कहते हैं इसको याद रखना 15 जनवरी को एक दिवस मना जाता है जिसको थल सेना दिवस कहते हैं 25 जनवरी को एक दिवस मना जाता है जिसको राष्ट्री अमतदाता दिवस कहते हैं 30 जनवरी को एक दिवस मना जाता है जिसको सहीद दिवस कहते हैं चार फरवरी को एक दिवस मना जाता है, जिसको विश्व कैंसर दिवस कहते हैं, अठाइस फरवरी को रास्ट्री विज्ञान दिवस मना जाता है, आठ मार्च को अंतरास्ट्री महरा दिवस मना जाता है, 21 मार्च को विश्व वानिकी दिवस मना जाता है, और 22 मार्च को विश्व जल दिवस मना जाता है, बताओ, यह याद होगे आपको, यह सभी दिवस आपको याद होगे, तो एक बार बताएंगे, मैं वादा करता हूँ, यह सारी चीज़ें आपके पेपर में पूछे जाएंगे, ध्यान से इनको पढ़ते रही है, और अपनी क कॉपी निकाल लीजे और अपनी कॉपी में लिखते जाएंगे, अपनी कॉपी में लिखते जाएंगे, इनको तब आपके काम बनेगा, ठीक है, कॉपी में लिखते जाएंगे, इन दिवसों को, बड़े आराम सिम चीजों को पढ़ेंगे, तो 9 जनवरी को प्रवासी बारत दिवस, आठ मार्च को अंतरास्टी महला दिवस, 21 मार्च को विश्वानकी दिवस, और 22 मार्च को विश्वा जल दिवस मनाया जाता है दान रखना, इसके इलावा यह आप में इसको डी टपलेस्वी GKGS की तियारी कर रहा हूँ, या किसी भी TGTK GKGS की तियारी कर रहा अब थोड़ा इसके बाद आएंगे, जैसे एक सवाल पूचायता है यह विश्व विरासत दिवस, World Heritage Day कर मना जाता है, तो विश्व विरासत दिवस जो मना जाता है, वहीं 22 अप्रेल को क्या मना जाता है, या तो प्रत्वी दिवस मना जाता है, अर्थ डे मना जाता है, दा एक दम से चीज़ों को यहां पर समझेए, बहुत बेसिक से चीज़ों को यहां पर समझते हूँ चलिए, तो अगर हम बात करेंगे कि प्रत्वी दिवस कब मना जाता है, तो प्रत्वी दिवस मना जाता है, 22 अप्रेल को मना जाता है, प्रत्वी दिवस, वहीं अगर हम बात करेंगे तो जय बिवित्ता दिवस कब मना जाता है तो जय बिवित्ता दिवस 22 मई को मना जाता है या 22 मई को जय बिवित्ता दिवस मना जाता है वहीं अगर बात करेंगे अंतराष्टी योग दिवस तो 21 जून को मना जाता है अंतराष्टी योग दिवस कब मना जाता है तो 21 20 juan को मना जाता हैं अंतराष्य योग दिवस वहीं अगर बात करेंगे विश्व crater जनसंग क्या दिवस की, तो 11 जुलाई को मना जाता है विस्व जनसंग क्या दिवस, जो परिच्छा की दस्टी से बहुत ज़्यादा महत्यपूर है, वहीं अंतराष्ट्रिय बाग दिवस की अगर बात करेंगे, तो 29 जुलाई को मना जाता है, अंतराष्ट्रिय बाग दिवस इस बात को आप याद कर लिजेगा 29 जुलाई को क्या मना जाता है अंतर राश्ट्रिय बाग दिवस मना जाता है वहीं अगर हम बात करेंगे विस्व युवा दिवस का मना जाता है तो 12 अगस्ट को मना जाता है विस्व युवा दिवस का मना जाता है तो 12 अगस्त को मना जाएगा विसोयवा दिवस और वहीं राष्ट्रिय खेल दिवस की बात करेंगे 29 अगस्त को क्या मना जाता है मेरे दोस्तों राष्ट्रिय खेल दिवस मना जाता है 29 अगस्त को इसको याद कर लेना और शिक्षक दिवस आपका कम मना जाता है तो पांच हितंबर को क्या मना जाता है? प्रमुक सिक्षक दिवस मनाय जाता है तो ये प variety लिए अगर आपने पूरी लिस्ट याद कर ले लिए अपनी कोफी में लिखते जाना, अपना दिमाग मत चलाना, यह वहला सवाल पेपर में नहीं आता है, इवला सवाल पेपर में नहीं आता है, बहुत अच्छा content बनाया है. और यह आपके पेपर में बूछा जाएगा. एक दम से चीजों को यहां पर समझते चलिए. सभी पलिक्षाओं के लिए महतनु हो जाएगा. आगे बात करेंगे आठ सितंबर को क्या मना जायता है तो आठ सितंबर को मना जायता है अंतरास्टिय साक्षाता दिवस ये साल बर में 365 दिन होते हैं और 365 दिन में 365 दिवस होते हैं लेकिन अब 365 दिवस थोड़ी ना याद कर सकते हैं तो हमें कुछ महत्पूर्ण दिवस से याद करने पड़ेंगे, हमें कुछ महत्पूर्ण दिवस से याद करने पड़ेंगे, और हम उनकुछ महत्पूर्ण दिवसों को ही समझेंगे, जैसे 8 सितंबर को अंतरास्टी साक्षरता दिवस है, वहीं 14 सितंबर को सिक्षक दिवस म मना जाएगा, तो 16 सितंबर को ओजोन परत सरेक्शन दिवस मना जाएगा, वहीं अगर बात करेंगे 21 सितंबर की, तो यहां पर 207 दिवस मना जाता है, 21 सितंबर को 207 दिवस मना जाता है, 5 अक्टूबर को 207 दिवस मना जाता है, 5 अक्टूबर को 207 दिवस मना जाता है, 5 अक् में याद रखना आठ अक्टूबर की अगर बात करेंगे तो वाई उसेना दिवस मान बात करेंगे आठ अक्टूबर की और आप जानते हैं यहां पर आठ अक्टूबर से पहले आप यहां पर जानते हैं कि 15 जनवरी को मैंने भी आपको पढ़ाया था 15 जनवरी को क्या मनाते ह आर्मी डे मनाते हैं, तो आर्मी डे 15 जनवरी को मनाते हैं दार रखना और वहीं एरफोर्स डे हम कब मनाते हैं, 8 अक्टूबर को मनाते हैं, और वहीं 4 दिसंबर को क्या मनाते हैं, नेवी डे मनाते हैं, 9 से ना दिवस मनाते हैं, क्या मनाते हैं, 9 से ना दिवस मनाते हैं, इस क्या मनाते हैं तो 208 सी डिवस मनाते हैं 20 10 दिसंबर को क्या मनाएंGER तो किसां दिवस मनाने वाले हैं ठीक टो एक तो लिस्ट में आपके लिए हैं आपके अगर देखेंगे तो तो ये 12-12 एक लिष्ट में तो ये आपके लिए मैंने 30-35 मेरे खाल से दिवस होंगे इनको अगर आप याद कर लोगे तो कही ना कहीं आपके पेपर में ये बन जाएंगे अब कुछ क्वेस्टन के मादधम से चीज़ों को कर लेते हैं आप कुछ क्या लेते हैं याम यापर क्या लेते हैं कुछ क्वेस्टन के मादधम से चीज़ों को कर लेते हैं जैसे जैसे अब एक सवाल का जबाब बताईए यée अगर आप उपके वुच्वेस्टन पूचाजािए अब मैं आपके comment खोल लेता हूँ क्योंकि अभी तक मैं आपके comment नहीं खोलेता है तो विस्व वन जी उद्वस के अगर बात करेंगे दहार रखना तो इसका उत्तर आप याद रखना तीन मार्च को क्या मना जाता है विस्व वन जी उद्वस मना जाता है विस्व वन जी उद्वस मना जाता है विस्व वन जी उद्वस मना जाता है तीन मार्च को क्या मना जाता है विश्व वनजी दिवस मनायता है, वर्ड वाइल्ड लाइफ डे कम मनायता है, तीन मार्च को मनाय जाता है, इस बात को याद रखना, इस बात को समझ लेना, ठीक भी या, बताईए, कोई दिक्कत हो नहीं, 28 फरवरी को हमने क्या बतायता, 28 फरवरी को हमने आपको बतायता, तो प्रतिवर्स सुरक्षा आपसे कब मना जाता है तो प्रतिवर्स रास्त्रीय सुरक्षा दियुष आपसे कब मना सेफ् टे सेरेठी इवरी यार तो परती वस राष्ट्री सुरक्षा दिवस कब मना जाता है बताहु जरो एक तो आप C 28 परवरी को तो आप अठा दोगे एक राष्ट्रि विज्ञान दिवस होता है राष्ट्रिय विज्ञान दिवस होगा 28 परवरी को राष्ट्रिय विज्ञान दिवस होगा इसको तो आप अठा दो बाहर यहां से इसको तो आप अटा दू और 3 मार्च को क्या है विस्व वन्य जीव दिवस है तो 3 मार्च को क्या हो जाएगा विस्व वन्य जीव दिवस है क्या भी है तो 3 मार्च को क्या हो जाएगा भी है तो 3 मार्च को आपको क्या हो जाएगा भी है विस्व वन्य जीव दिवस हो तो प्रतिवस चार मार्च को हम लोग क्या मनाते हैं, तो प्रतिवस चार मार्च को हम लोग क्या मनाते हैं, तो प्रतिवस चार मार्च को हम लोग क्या मनाते हैं, तो प्रतिवस चार मार्च को हम लोग क्या मनाते हैं, तो प्रतिवस चार मार्च को हम लोग क्या मनाते हैं, तो आस्ट्री ये सुरक्षा दिवस मनाते हैं, इस बात को आप याद रख लेजएगा. ठीक है? आगे बात करेंगे भिया, अगर आप से 20 फरवरी को कौन सा दिवस मना जाता है, तो विश्व सामाजिक नियाई दिवस का मना जाता है, विश्व सामाजिक नियाई दिवस का मना जाता है, विश्व सामाजिक नियाई दिवस मना जाता है, विश्व सामाजिक नियाई दिवस म मनाया जाता है ठीक है याद हो जाएंगे मैं मानता हूं यह सवाल बहुत सरल है बहुत हलके लेवल के लेकिन आपके पेपर में जरूर पोचे जाएंगे ध्यान से पढ़ते जाना है चलिए अगला सवाल है आपसे कि परती है कि दिवस विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस कम मनाते हैं यह तो सायद आगे विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस अचा राष्टी सुरक्षा दिवस होता है एक होता है विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस कम बनाते है तो बात वह यह दो अपसंतों से अट गया है टाइस परवरी को क्या मनाएगा राष्टी विग्या तो विश्व नागरिक स्रक्षा दिवस कब मनाएंगे एक मार्च को हम लोग 20 مरुछ विश्व नागरिक स्रक्षा दिवस मनाते हुगा तो अब यह मैंने आपको बता दियाता है 28 फर्ववजिकों क्या बनाते हुआ 28 फरवरी को हम लोग राष्ट्र विज्यान दिवस मनाते हैं तो देखो 20 फरवरी तो बिया भी आपको बता दिया एक आदा अब इसमें से बैसे इठा सकते हों यह, जैसे आपको याद होती जाएंगी तो विश्व समाजिक निः दिवस कब है, vistwa-samaja-n atee, एक तो हट गया, अब आपका बचा 24 परवरी अब आपका 24 जुलाइ सींट्र एकसाइस डे को म जाएगा बोलो ही, तो दार रखना 24 फरवरी को क्या मनाते हैं तो 24 फरवरी को केंद्रिय उत्पाद सुल्क दिवस मनाते हैं इन मैं से कोई नहीं कि वी Спरवरी को उठा दो, विसो समाज इगन आया दिवस है या बताओ उ यहाओ, बताओ यहाओ कितना बड़िया सवाल है, अन्तरास्ट्य मात्रभास दिवस, säbास, पना बढ़ा सब्या क्या Ven's भूलANG बिलकुल हेमन्स सिंह कहा कि एक कीस फर्वरी कोई क्या मनाते성이 रही है सभी लोग कमेंट भी करते चलो बाइव जो लोग बागी के ohills अर्नी कमेंट भी करते चलो और बताएंगे कब हो जाएका एक कीस फर्वरी को मेंनाते हैं रही है अंतरास्टी मात्रवासा दिवस मनाते है 21 फरवादी को ठीक है भिया तो 21 फरवादी को क्या मनाते है अंतरास्टी मात्रवासा दिवस मनाते है हाल ही में मर्दा स्वास्ते है हाल ही में मर्दा स्वास्ते कार्ड दिवस कब मनाया गया वेन वाज़ी, Soil Health Card Day celebrated recently, तो मर्दा स्वास्ते काड दिवस कब मनाया जागे भी या बताओ, बोलो भी या, तो भाई समझने वाला बेक्ती समझ जाएगा, कि अभी आपने क्या बताया, 20 परवरी को मैंने आपको क्या बताया, 20 परवरी को हमने आपको क्या बताया, क्या हमने आपको बताया, सामाजिक नियाई दिवस हमने आपको बताया और वहीं अगर बात करेंगे 19 फरवरी की तो 19 फरवरी को याद रखना मर्दा स्वास्ते काड़ दिवस होगा क्या होगी अब मर्दा स्वास्ते काड़ दिवस मर्दा स्वास्ते काड़ दिवस का मना जाता है यह चलिए आगे बात करेंगे सवाल भी पूछाता है कि हाल रही में विश्व सामाज一个 Senhor कि मनाजाता है다 है बताइए तो विश्व सामाजिक नियाई दिवस का बना जाता है, इसके बारे में आपको बताना होगा, बोलो या तो एक उफ्षन तो आप इसमें से ठाद होगे, वो है बारे जनवरी, क्योंकि बारे जनवरी तो आपको पता है क्या भी या रास्ट्री युवा दिवस है, बारे जनवरी को क्या हो जाएगा, वेकानन जी के उपर मना जाता है, तो रास्ट्री युवा दिवस, तो बारे जनवरी को क्या हो जाएगा, यह रास्ट्री युवा दिवस हो जाएगा, यह तो आप यहां पर चीज़ों को समझेगे, ठीक है विया और वहीं अगर आप से बात किया जाएगा विया ठीक है और एक इसमें से आप चीजों को उठा दो तो विस्व सामाजिक नियाई द्वस तो भी क्या बता है तो कहां गया विया बीस फरवरी को क्या मना जाएगा तो विस्व सामाजिक नियाई द्वस कब मना जाता है त is income tax day celebrated in India. तो income tax day का मना जाता है भारत में आपको बताना होगा. income tax day का मना जाता है बता हो या. बता हो या. income tax day का मना जाता हो या. तो देहार रेखना 24 जुलाई को 24 जुलाई को भारत में क्या मना जाता हो या तो income tax day मना जाता है. भारत में 24 जुलाई को क्या मना जाता है तो याद रखना भारत में 24 जुलाई को क्या मना जाता है इंकम टेक्स डे मना जाता है 24 जुलाई को क्या मना जाता है इंकम टेक्स डे मना जाता है 24 जुलाई को याद रखना ठीक है विया चलिए अगला सवाल अगर आपसे पूछे य बता हुए कारगिल विजय दिवस का मना जाता है बहुत चोटे चोटे प्रस्ने आगे तक continue करेंगे ये काफी effective रहे का धार रखना ऐसा नहीं कि बहुत बेकार कुस्म है ये सब आपकी help करें का धार रखना अगर मैं आपसे बात करूँगा तो 26 जुलाई को धार रखना ठीक है अगला सवाल आपसे कह रहा है कि दुनिया बर में मस्तिस्क स्वास्थे से सम्मंदित जहागरूकता बढ़ाने के उद्धिस से प्रतिवर्स विश्व मस्तिस्क दिवसका आयुजन कव किया जाता है बताई विया तो अगर हम बात करेंगे विया कि दुनिया बर में मस्तिस्क फास्थे से सम्मंदित जहागरूकता बढ़ाने के उद्धिस से अगर आपसे पूछा जाए कि विश्व मस्तिस्क दिवसका मना जाता है इसके बारे में आपको बताना हो गविया वर्ल्ड ब्रेंडे का मना जा इतना 22 जुलाई को क्या मना जाता है तो 22 जुलाई को विश्व मस्तिस्क दिवस मना जाता है क्या मना जाता है तो 22 जुलाई को विश्व मस्तिस्क दिवस मना जाएगा 22 जुलाई को क्या मना जाएगा तो विश्व मस्तिस्क दिवस मना जाएगा 22 जुलाई को क्या मना बाइस जुलाई को वहीं अगर आपसे पूचा जाए एक होता है विस्व ब्रेंट ट्यूमर दिवस द्यार रखना तो आठ जून को मना जाता है विस्व ब्रेंट ट्यूमर दिशे एमेज तो कर पुरानी जैसी मुझे गूगल पर मिलगी बैसे मैंने एमेज लगा दी यहां पेदार रखना लेकिन आप इनके बारे में नहीं सोचेंगे 2021 लगाए कि 2020 लगाए क्योंकि पुरानी इमेज थी वहीं में लगई वहीं Google से में लगा दी लेकिन आप समझेंगे आठ जून को क्या मना जाता है विस्व ब्रेंट ट्यूमर दिवस मना जाता है और वहीं आठ जून को एक दूसरा दिवस में मना जाता है विस्व महा सागर दिवस में मना जाता है आठ जून को क्या मना जाता है विस्व महा सागर दिवस मना जाता है और 22 जूलाई को क्या मना जाता है विया 22 जूलाई को वर्ल्ड ब्रेंडे मना जाता है 22 जूलाई को ठीक है चलिए यहाद देखना एक क्या मना जाता है तो 200 बुजुर्ग जाग रुपता दिवाथ मना जाता है Od desktop Co ok यह थोड़ा से इसको समझना एक अक्टूबर को अंतरास्टी बरदी दिवस मनाया था एक अक्टूबर को और वहीं 15 जून को मनाया था विस्व भुजुर्ग जागरुपता दिवस यह व्ल्ड एल्डर अब्यूस अवेर्नेस दे और 15 जून को मनाया था ग्लोबल विंड दे यह कुछ महत्मुन दिवस हैं जुनको मैंने गूगल से सर्च किया हुआ ठीक है चलो आप इनको याद कर ले ना विस्व प्रकरती सरक्षन दिवस का मनाया था वता हो व्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे का मनाया था यह सब पेपर में पूछे जाएंगे अलग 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 में पेपर में आता ही आता है विया बताओ वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे का मनाते हैं बोलो विया कमेंट करेंगे वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे तो बिल्कुल सही जबाब यहां पर 28 जुलाई को क्या मना जाता है तो 28 जुलाई को विष्व वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे मनाया था विष्व प्रकरती सरक्षन डेवस मनाया था 28 जुलाई को मना जाता है विष्व प्रकरती सरक्षन डेवस ठीक है तो यह तो इतने आपके रहे दिवस जितने महीं आपको जहां पर कुछ प्रमुक दिवस कराएं एक फिर से रहे पर रिविजन कर लो विशु प्रकरती सरक्षन दिवस अठाई जुलाई को मनाया था एक अटूबर को अंतरास्टिय ब्रद्द दिवस मनाते हैं पंदर जुन को विशु बुज करें जुलाई को हमलोक आइक ही फिर इंगर विशु मनाते हैं लोयीरिमीज जुलाई को कारगिल विजय दिवस मनाते हैं क्या मनाते हैं जुलाई को वहीं 24 लाई खूभी दौवर विच। में यह कर बात करेंगे 20 परवरी को विशु थमाज जिवάλ धूज मनाते हैं 12 जनव परवरी को अंतरास्टी मात्रवासा दिवस मना जाता है, विस्व नागरिक सुरक्षा दिवस एक मार्च को मना जाता है, रास्टी सुरक्षा दिवस चार मार्च को मना जाता है, तीन मार्च को विस्व वनिजी दिवस मना जाता है, थाइस परवरी को रास्टी विज्यान दि नियाय द्वस मना जाता है विस्व वनी जी द्वस की बात करेंगे तीन वाज को विस्व वनी जी द्वस मना जाता है और उसके आधार पर यह कुछ प्रमुख दिवस है जिनके बारे मैंने आपको यहां पर पूरी तरीके से पढ़ा दिया ठीक है मैतवपूर्ण वादियंत्र और उनके वादक इंपोटेंट म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट एंड देयर प्लेयर्स मैतवण वादियंत्र और उनके वादक के बारे मैं आपको बताऊंगा मैतवण वादियंत्र और उनके वादक यह सवाल पेपर में पूछा जाता है तो से बारे किसी भी बर्ग की अगर आप GKGS पढ़ रहे हो तो मामला एकदम से किलियर हो जाएगा कहीं और से बिल्कुल भी पढ़ने की जूरुत नहीं है चोटी से चोटी बड़ी से बड़ी सारी चीह मैं आपको करा दोंगा सबसे बले सितार के बारे में बात करेंगे तो याद रखना अगर यहाँ पर कुछ महत्पूंची यों के बारे में बात करेंगे तो सितार का विश्कार अमीर खुसरो के दौरा किया गया था तो सितार का विश्कार किसके द्वारा किया गय था तो सितार का विश्कार अमीर खुस्रो के द्वारा किया गय था याद रगना पंडित रवी संकर, विलाइत खान, बंदे हसन, मुस्ताक अली खान, साहिद परवेश खान, इसके प्रमुक वादक हैं तो प्रमुक Sitar Vadel कौन को है, ये सवाल पेपर में पूछा जा सकता है, कि प्रमुक Sitar Vadel कोन कों से तो द्यान रगना पंडित रवищ संकर, विलायत खां, बंदेहसन, मुस्ताक अलिखान, साहिद पर्वेस खान, ये इसके प्रमुक वादक हैं, और द्यान रगना, Sitar Vadel की हैं, जिनका नाम है पंडित रवी संकर जो प्रतम भारती व्यक्ति थे जो 1960 में संगीत जगत के सरवसिष्ट पुरुसकार ग्रेमी अवार्ड से समानित किया गया थे तो भारत के प्रतम व्यक्ति कौन है जिनको ग्रेमी अवार्ड से समानित किया गया था तो ग्रेमी अवार्ड ज जो 1960 में संगीत जगत के सरसेष्ट पुरुषकार ग्रेमी अवाड से समानद भी किये गे ते ग्रेमी आवाड अमेरिका के महत्पूर पुरुषकारों में से एक अमेरिका की द्वार दिया जाता है और इसका विजन चार मईद 1959 को सवसे पहले किया गया था ग्रेमी अवाड का यह मैंने extra fact आपके लिए आपर बता दियें, यह सब paper की दस्टी से महत्मुन होते हैं, तो अगर आप से पूचा जा कि सितार का विश्कार किसके दौरा किया गया, तो अमीर खुसरो के दौरा सितार का विश्कार किया गया, पंडित रवी संकर, विलायत खान, बंदी हैसन, अरवेश खान, इसके प्रमग बादक हो जाएंगे सितार के दान रखना, बोलो के लिए, इतनी ब्रीफ में आपको दे रहा हूं, याद रखना, चले, आगे बात करेंगे, अगर हम तबला के बारें बात करेंगे, तो तबला आपको बताईए, आपने चेहरा भी पहंचार कि जो जिन्होंटे सितार का विश्कार किया, उन्होंटे तबले का भी विश्कार किया था, और वो कोई और नहीं तबला बादक दान रखना, अमीर कुसरो ही है, तो अगर आपसे कहा जा कि तबला का विश्कार किया, तो अमीर कुसरो डे तबला का विश्कार किया, इसके प्रमक वादक में जाके रोसेन साव हैं, लतीफ खान हैं, अल्ला रखा खान हैं, गुदरी महराज, पंडित किसन महराज, फयाज खान, शुक्विंदर साबिर खान, पंडित ज्यान प्रकास घोष, अब इन ब्यक्तियों के नाम तो याद रखने पड़ेंगे ना, क्योंकि य किताबों में 20-30-30 नाम दे रखे होते हैं, किताबों में 20-30-30 नाम दे रखे होते हैं, उतना पढ़ नहीं सकते हो आप, उतना पढ़ नहीं सकते हो, ठीक है विया, उतना पढ़ नहीं सकते हो, तो जितना पढ़ सकते हो, उतने की बता रहे हैं, तो इसके प्रमक वाद रख मैं घट रेंके वारे हैं पूचा या चालेय की तैसे लावा चुछ आप यहां पर एकलिस्ट कमेंट तो करी सकते हो आप यहां पर चले आगे चलेंगे दान रखना आगे अगर हम बात करेंगे बांसुरी बादक के अगर हम बात करेंगे कि बांसुरी बादक कोन कोंसे दान रखना तो बांसुरी बादक में बात करेंगे तो आपको बताएं बां बमसी सवसुर्ण साज ऐ है ऐक कई सवसुर्ण साज एक कई सवर में बाज उन्हेर है और वेặral से बोगना पिपशनी के अतों कि लुटे है दा है इसके प्रमक वादक जो हुएं उनमे sert ANYले साह आई दान रखना हरी परसाद चौरसिया का नाम आता है एन रमानी का नाम आता है टी आर महालिंगम का नाम आता है तो अगर आप से पूछा जाए कि प्रमुक दान रखना अगर आप से पूछा जाए कि प्रमुक बांसुरी वादग कौन कों से है अपके मन में स्वाला रहोगा बा प्रमुक बास्वरी वाधक हैं अगले पर हम चलेंगे श्रोध के बारे मिबाद करेंगे के प्रमुक सरोध वाधक कौन-कौnh से तो प्रमुक सरोध ठीक है चलिए आगे बात करेंगे सेहनाई में अगर हम बात करेंगे तो सेहनाई में आपको पता है विया उस्ताद बिश्मिल्ला खान को तो आप जानते हैं या 1916 से 2006 तक रहें उस्ताद बिश्मिल्ला खान बड़े मुखे सेहनाई बात करेंगे उस्ताद बिश्मिल्ला खान की अगर बात करेंगे तो सेहनाई बात करेंगे उस्ताद बिश्मिल्ला खान आ जाएंगे उस्ताद तो यह जो है याद रखना मेरे दोस्तों कौन हो जाएंगे यह प्रमुक सहनाई वादक हो जाएंगे बिसमल्ला खान का सवाल तो पेपर में कही वार पूछा गया है संतूर की बात करेंगे संतूर आप देख लिजे इस प्रकार का होता है संतूर देखने में संतूर वादक की बात करेंगे तो इसके अविषकारक पंडित शिव कुमार सर्मा है कोने विया इसके अविशकारक कोने विया तो इसके अविशकारक पंडित सिवकुमार सर्मा है अन्य वादकों में भजन सोपोरी प्रमुकें धारगना अन्य वादकों में कोन हो जाएंगे विया अन्य वादकों में भजन सोपोरी हो जाएंगे सारंगी की बात करेंगे तो फिर से आपके सामने हमारे वही आ जाएंगे विया अमीर खुसरो तो सारंगी के विश्कारक कोन हो जाएंगे तो अमीर खुसरो साफ जो हैं वो सारंगी के विश्कारक हो जाएंगे बारत की परतम महिला सारंगी वादक जो हुई है उनका नाम है अरुण काले नारायन रखना भारत की परतम महिला सारंगी वादक को है तो अरुण काले नारायन जो है भारत की परतम महिला सारंगी वादक है अन्य वादक हो मैं सारंगी में पंडित राम नारायन, सकूर खान, रमेश मिस्रा और उस्ताद विंदा खान दारगना तो उस्ताद विंदा खान शकूर खान रमेश मिस्रा पंडित राम नाराइन अरुन काले नाराइन प्रतम महिला सारंगी वादग भी रही है सारंगी का विष्कार भी अमीर को स्रोड़े किया हैwijा अमीर को स्रोड़े के द्वरा किया गया प्रमक् पाकावज बादके की दारक्त Na डोलग की तरह होता है पाकावज दारक्त डोलक की तरह होता है पखावज, पखावज बादोकों में जो प्रमुख में उनका नहां में तोता राम सर्मा, पंडित अयुद्या परसाद, पंडित अयुद्या परसाद हो जाएंगे, कौन हो जाएंगे विया, पंडित अयुद्या परसाद हो जाएंगे, गोपाल दास हो पंडित अयुद्धा परसाग, घौपाल दास, बाबुराम संकर पागल दास हो जाएंगे याद रखना तो अब हम बात करेंगे प्रमुक्ष शास्त्रियते इससे पहले हमने किसके बारें बात कर लिया इससे पहले हमने बाति कर लिए यहां पर पर पधांज वाधक सारंगी वाधक संतूर वाधक स confession 2 वाधक और बंसुरी वाधक तबला वाधक और यहां पर मेंच सवाल पर मोठ गइस तो नियोपकर में stations था घनल के वाध कि आठके के बारे में बात करेंगे प्रमुक्षास्त्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रियृत्रिय F O L K D A N Z E Falk Dance और सास्ते नत्य को क्या रहते हैं C L A W S I C A L Classical Dance तो निरत्य दो प्रकार के होते हैं सास्ते नत्य और लोक नत्य अब इसमें अंतर क्या होता है अंतर क्या होता है लोक नत्य का मतलब है कि किसी भी छेत्र में अपना कोई भी नत्य की आ जा रहा है तो लोक नत्य विया सास्ते नत्य का मतलब है जो किसी भी शेत्र उसमें हो रहा हो तो वो सास्ते नत्य है तो लोक नत्य की संका है तो बहुत सारी हो जाएगी लेकिन सास्ते नत्य हमारे कितने तो मुख्य हमारे आठ सास्त्री अनरत्य हैं, कौन कौन से हैं, कथक, भरतनाट्यम, ओडिसी, सत्रिया, कुछीपुरी, कतकली, मोहिनियट्टम और मडिपुरी, आठ हमारे सास्त्री अनरत्य हो जाएंगे, कतक कहा हो जाएगा, दारगना, तो कतक हमारा हो जाएगा, उत्तर परदेश में कहा हो जाएगा, उत्तर परदेश में हो जाएगा, ओडिसी कहा हो जाएगा विया तो ओडिसी हमारे ओडिसाम हो जाएगा सत्री हमारा कहा हो जाएगा असम में हो जाएगा कच्चीपूरी कहा हो जाएगा तो यह हो जाएगा आंध्र परदेश में हो जाएगा कहा हो जाएगा विया आंध्र परदेश में हो जाएगा कतकली की बात करेंगे तो कतकली केरल में हो जाएगा मोहिनी अट्टम की बात करेंगे तो मोहिनी अट्टम भी कहा हो जाएगा केरल में हो जाएगा मोहिनी अट्टम मडीपूरी की बात करेंगे भी या तो मडीपूर में हो जाएगा और भरतनाटम का हो जाएगा तो भरतनाटम तमिलनाडूम हो जाएगा, भरतनाटम का पर हो जाएगा? याद रख लिएगा. तो ये आठ सास्त्रे नत्य हैं, most important है परिछागी द्रस्ति से, आठ सास्त्रे नत्यों में से एक सवाल पूछा जा सकता है, बताजिए फलाना सास्त जोके बाना बना जाता है। या क्या है, तो उत्तरप्रदेश नाच अचा कफ़ड़े करः पेद्गम अगर आप अपलशलाति हो। तो अधिक्तम पूरे उत्तर भारत का नौर्थ इंडिया का जो सास्तिनत्य है वो कथक ही माना जाता है धान रखना सुंदरम कुमारी के ने कैसे हो आप गुरू जी तभी ठीक है जी यहां बिल्कुल अभी थोड़ असा ठीक है मतलब 70% तक मुझे रिलेक्स है बाकी मेरी फिजियो थेरेपी रेगुलर होती है और उसी की बदोलत जो है और मैं पढ़ा पा रहा हूँ आपको ठीक है चलो अगले सवाल पर आएंगे तो अमने सास्त्र आंरत्यों ऑन्की तो उमने पढ़़ ले आठ सास्त आर्त्य न्रत्यों मतलब हम पुस्तक नाट्य सास्त सत्र जिसको किस ने लिका है भरत्मुनी ने दोழ लिछा new और आचार नदी के वरके अबिने दरपन्द को किसको रखा गया है अबिने दरपन्द की अभी अगर हम बात करेंगे नाटे सास्त्र की अगर हम बात करेंगे तो नाटे सास्त्र जो किसके दौर लिखा गया तो भरतमुनी के दौरा नाटे सास्त्र को लिखा गया ये दो किताब एदार रखना अच्छा इन दो किताबों में हमको सुरुआत में सास्त्रिय नत्य का उल्लेक मिलता है प्यार का सास तो बरतमान में 8 सास्त्री अन्रत्य हैं, श्वकी नट्राज, मूर्ती, सास्त्री नत्य का परतीक है, तो यह सवाल most important है, यह बताओ, श्वकी नट्राज की मूर्ती है, श्वको नट्राज की फॉर्मेट में आप देखा हुगा, ऐसे करके पैर को ऐसे लगाई हुए, जो एक म श्वकी नट्राज की मूर्ती है, वह किसके सिंबल है, किसीज का भी है, यह सिंबल है, क्लासिकल डांस का, तीनों पॉइंट समझ में आगे, तो comment में yes लिख दो, फिर मैं आगे बात करूँगा, तब तक मैं थोड़ा पानी पी लेता हूँ, तब तक मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ, अगर तीनों पॉइंट अगर आपके समझ में आगे, तो एक बार बताना, फिर मैं आगे चलूँगा, फिर मैं आगे चलूँगा, ठीक है भी है, हमत सिंग करें, यह सर, जुही परवीन करें, यह सर, ओके ठीक है जी, गुरु जी पढ़ाई के साथ साथ अ कम पी अगरी हम लोग के लिए आप जान है गुरु जी अब तो चाय बहुत कम कर दी सुंद्रम कुमारी जी, गरवाल ओनी बंद कर वादी बिलकुल, अब तो मुश्कल से दिन में, पूरे दिन में, दो या तीन चाय केवल, पहले तो मैं बहुत पीता था, अब तो दो या तो तो बहुत मुनी दवार रचट नात्य सास्त्र और आचार इननदी के ऐसा धर औररे कशेते सो दवरा रचट अभिने धर पने सास्त्री नत्य का उल्ले परत्मान में 8 सास्त्री नत्य है, से र Kievंकि निताज मूरर्ती सास्त्री नत्य का प्रती कैदार रखना, अब जैसे पहला सास्त्री नत्य है भरतनाट्यम, तो भरतनाट्यम में क्योंकि जितने भी सास्त्री नत्य हुए ना, उन सास्त्री नत्यों को हर कोई नहीं कर सकता है, इनको करने की एक विश्यस्ता है, एक विधाय इनको करने की अलग प्रॉपर तरीके से, और ले, ताल, बद्ध के तो वह भरतनाट्यम के बारे में बात करेंगे। तो सुरुवाती दिनों में इसे मंदर में देवदासियों दौरा बगवान की मूरति के समक्ष किया जाता था। पहले देवदासी वाला कौंसेप्ट आपको पता ना तो फरुवाती दिनों में देवदासी दाला भगवान की मूर्ती के समकष किया जाता था दिया देखना जब यह जो नरत है भरतना프म नरत है आरंभ होता है ऐला रिपू या इस्तुति से मतलब जो इसका जो आरंब होता है बरतनात्यम का उसको आला रिपू या इस्तुति कहते हैं और जब इसका जो अन्त होता है तो उसको तिल लाना कहते हैं या पॉइंट है तो यामनी कृष्णमूर्ती, सोन अलमान सिंग, मर्डालनी सारा भाई, मल्लिका सारा भाई ये सवाल पीपर में बनेगा दार रखना यामनी कृष्णमूर्ती, सोन अलमान सिंग, मर्डालनी सारा भाई, मल्लिका सारा भाई यह जो जाएंगे दार रखना प्रमक कलाकार है किसी के प्रमक कलाकार है भी या तो यह जो दार रखना भरत नाट्यमनत के प्रमक कलाकार है भरत नाट्यमनत के प्रमक कलाकार है यह हो जाएंगे याद रखना तो भरत नाट्यमनत के प्रमक कलाकार हो जाएंगे याद रखना सारा भाई मल्लिका साराभाई जिसके प्रमक अलाकर हो जाएंगे नमडर बात करेंगे कतकली के बा序ंगे इस तरहीची बैसे आपने मुकोटा पहने वे हं बहुत से लोगों लिए दार रखना है न, कुडियाट्तरम और कृष्णाट्टम, कृष्णाट्व इस न पढ़ ले ले केरल के जो लोकनाटक है केरल में दो कृष्णाट्टम कृष्णाट्म इसके प्रिजनाट cathar शूरत हैं, दार रखना तो लोकल फॉक ड्रामस ऑफ केरला, कुडिया टम एंड किष्णा टम आर्डा सोर्स ऑफ इट्स इंस्परेशन इसकी और जो है उसके सुरूत है इसमें नर्तक दौरा रामाईड महाबारत और पुराणों के चरित्रों का अविने किया जाता है जो उसके चरित्र रावड है उसमें या उसमें जो नाम दे रखें उनकी तरह पोसाग उसाग पहन के जैसा जिक्र मिला है हमारे रामाईडों में नायक के मतलब क्या है जो नर्तक कर रहा है या जो किसी की कॉपी कर रहा है जैसे मेरी कोई कॉपी करेंगा तो नायक हो गया कथी जो कथा कह रहा है वो क्या है खल नायक के दार रखना है तो दो चीज़ समझना खल नायक और नायक ये सब पेपर में पूचा जाता है नर्तक के चेहरे पर जो हरा, लाल, काले और सफेद रंग का प्रेव होता है हरा, लाल, काला, सफेद तो हरा, हरा, लाल, काला और सफेद इन चार रंगों का बिसे इस्तोर से इस्तेमाल किया जाता है दाद रखना रूपम को मातेवारी के bizarre class all subjects केलिए common है किआ अब जी ही आँ बिल्कुल सबी के लिए common है GKGS चाहे आज आप 1-5, 6-8, 9-10, 11-12, कोई भी subject हो GKGS बिल्कुल common है आपके लिए, ठीक है बिया, और ऐसा नही कि TRE 3 पॉइंटों के लिए भी सबी एक्जामें यह जी के जिए साहती है common वह मैं पूरा सब कुछ आपको करा रहा हूँ उमर जी आपकी है पढ़िए या मत पढ़िए ठीक है हरा लाल काला सफिद है हरा रंग सदगुण एवं मर्यादा का परतीक है लाल रंग पाप का परतीक है काला रंग तामसिक एवं पीला रंग सवाथ असात्विक और राजशिक सवाब का सूच चके यह केरल के साथ करनाटक में परचलेत है इसके प्रमुक कलाकार हूँ के शिवरामन, के बालकृष्णन, कला मंडलम, रामन कुट्टी नहर एक ही नाम है कला मंडलम, रामन कुट्टी नहर, रिता गांगली, सदानम कृष्कन कॉट्टी के बालकृष्णम कला मंडलम ध्यान seront पाइच्छन माफस आपकरेंगे के बाल कुट्टी नायर एक नाम हो जैगा कला मंडल रामकुटि नायर ृता गॉनि स्दानम कुट्टी अगे चलेंगे मोहिनि अट्थम की बात करेंगे जब अच्छल्य के बात करेंगे तो मोहिनल करल का यह चैया मानET है कि बसमास और वद के लिए विश्नुदवारा मोहिनी करूप लेने की कता से इस– इसका विकास हुए एक राच्छस हुआ था बसमास और जिसने बदान ले लिए कि जिसके सर पर यहात रग दू और कह्दू कि बसमास और बसमास और बसमाससů한 तो बसम हो जाए लेकिर भाई साब ममलागड़ बढ़ो गया वो तो बगवान की सर पर आध दनने के लिए भागा तो बिश्णु जी तो अहीं अभी या तो एक सुंदर सी माइला का रूपदर के उसका अर्नत्य करवाया और उसके सर पर आध दरवा दिया बसमासूर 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 तो तो समझना तो यह जो है अगर आप से पूछा जाए कि मोहिनी अट्टम का विकास किससे हुआ है तो बसमासूर बद की जो कता है उससे इसका हुआ है इसके प्रमुकलाकर नो कल्यादी कुट्टी अम्मा मोस्ट इंबोर्डन पूचा एता है विजय लक्षमी वैजनती माला हेमा मालनी सुनंदा अनायर गोपेका पर्मा पल्लभी कृष्णन हेमा मालनी को आप जानती है एक्ट्रस हैं तो हेमा मालनी जो है दार रखना वो मोहिनी अट्टम नत्त की कलाकार है हेमा मालनी याद रखना ठीक है विया हेमा मालनी मोहिनी अट्टम कुचीपुटी की बात करेंगे तो कुछीपुडी आंदपदेश का सास्त्री नत्य याद देखना इसके प्रमुक लाकारों में यामनी कृष्णभूर्थी रागिनी देवी राधा रेड़ी भावना रेड़ी राजा रेड़ी और यामनी रेड़ी जितने भी रेड़ी हैं वो सभी के सभी कहा रेड़ी में और अगर मृडोशन ऑद शेए बहुत बड़ी अग्लासी चल देवारी है ठीक है चल यह करेंगे तो नाम से पता चल रहा है ũा में इसका असास्त्य नत्य शरुवात मैं तता देवधासियों सताब्दी में इसे अद्म आप में पर पहपता पदा और ब्र पहले ये देवदासियों द्वारा किया जाता था तो देवदासियों द्वारा किया जाएगा मंदरों में किया जाएगा देवताओं के समक्ष किया जाएगा लेकिन 12 सदी में इस नत्र वैश्नवाद का प्रवाब पढ़ गया मतलब विश्नु भगवान वैश्नवाद जो व प्रमुके इंदमिन दो जाएंगे, कुनार के तता ब्रहमिश्वर, ब्रहमिश्वर के शूरे मंदरों के शिलालेकों में इस नत्यका उलेक भी है, जो शिलालेक, अब आप कहेंगे, इस सिलालेक क्या होते है, पत्थरों पर कुछ चीज लिख दी गई, वो क्या के लाई विया सिलालेक के लाई, तो कुनार के तता ब्रहमिश्वर के शूरे मंदरों के शिलालेकों में इस नत्यका उलेक है, यह बगवान किष्ण की प्रस्रत कथाओं के आधर पर किया जाता है, प्रमुकलाकारों में शोनलमान सींग, गुरू पंकज चरंदास, मोस्ट इमोडेंट है, प्रमुकलाकारों में सोनलमान सींग, गुरू पंकज चरंदास, केलु चरंबोपात्रा, मिनाती मिस्ट्रा, मोवंती, माधवी, मुदगल, या अधती बंदोपाध्या, अधती बंदोपाध्या, तो यह इसके प्रमुकब हो जाएंगे, मड़िपुरी नत्य के अगर मात कर जो कम्यूटी है, उसमें डोल इस नत्य की आत्मा है, नर्तक द्वारा गुंगरु का प्रयोगी नहीं किया था, बिना गुंगरु के डांस किया जाता है, नत्य के विविन रूपा में रासलीला, संकीतन, ठंगता है, आगे बताऊंगा इनके बारे में, प्रमुकलाकार में जावेरी बहन है, जावेरी क्या है, टाइटल हो जाएगा इसका, जावेरी क्या हो जाएगा, टाइटल हो जाएगा भी है, साउंड नहीं है, क्या क्लास में साउंड नहीं है, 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 क्लास में स इनको इस वात के लिए ततकाल इनको और सुस्मा कुमारी जी ने बहुत गलत बात की जिसके वैसे class ततकाल इनको कुछ दिर के लिए और ब्लॉक कर दिया जाएगा करू किन करू चलो रहन दे रहा हूं लेकिन आगे से जो इस तरीके से बात मत करना है ठीक भी यहां चलो खेर आगे पढ़ते हैं ठीक है भी यहां तो झायवे यहां नहीर जम्यवार्दका कमकुम्ट घाते हैं ये अईचिस कर्णा मुझे आश्ने ऐसन सस्याद हूआ था आपको आक्सानी सियाद होगा तो युए इस के लिए आपको थोड़ा से extra effort मं पढना ही पड़ेगा इस बात को याद रखना सत्रिया नत की बात करेंगे तो यह असम का असास्त नत्यें 15 20 दापदी में इसका विकास वैस्नव्संत शंकर देवने किया पंद्रेविस दापदी में इसका विकास वैस्नफ संत शंकर देव ने किया इसे कई विदाओं में बाटा गया अफसरानत्य चाले नत्य दसावतानत्य और रासनत्य मतलब इसके ही प्रकार है प्रमुक लाकारों में जतीन गोश्वामी मनिक बरबायान आनंद मोहन भगवती ह परिचरण सेकिया, रामेशवर सेकिया, रामकृष्न तालगदार, कृष्नाक्षी कस्यप पढ़ाई लिखाई आसन थोड़ी ना है आप सोचो किया अरे बापरी बाप इतना पढ़ना पढ़ेगा हमने तो बहुत सारी किताबें पढ़े हैं लगातर और भी हम तो आगे और भार याद करते हैं, more practice, more practice, more practice, more practice, आपको कह लगता है योटूब पर टीचर जो पढ़ाते हैं वह बहुत अर्मल काम है उनका एक एक चीज को पढ़ना पढ़ता है, किताबं को याद करना पढ़ता है, टॉपिक को देखने पढ़ते हैं तब जाकर के मास्टर तुमको को लगता है कि बहुत आसानी से बस तुमको चीज न याद नहीं हो रहे हैं सर ऐसे याद करना पड़ेगा इतना पड़ना पड़ेगा अरे भाई साब तुम कोई प्राइविट नौकरी ना कर रहे हो पुलिस की नौकरी ना कर रहे हो तुम अध्यापक बनने जा रहे हो टीच का मतलब है कि आपको अपने अंदर और सीज को लेकर के आएगा है ना चलिए बिया कथक नत्त की अगर बात करेंगे दार रखना तो यह उत्तर पड़ेश का सास्त्री नत्त है वर्तमान में यह राजिस्तान मद्यविदेश में भी प्रचलेत है है ना मैंने आपको बता दि करते कथा कहना पहले इसको कथा कहते थे वहीं से इसका हो गया इसे नटवरी नत्त भी कहा जाता है इसे नटवरी नत्त भी कहा जाता है सास्त्री नत्त में कथक का सम्मध एरानी एवा मुस्लिम संस्कति से भी है सास्त्री नत्त में कथक का सम्मध एरानी एवा मुस्लिम सं मिल है लिख लेना तो छे गराने दार रखना अगर मैं बात करूँ एक बार एक बार मैं देखू कि कत्थक के प्रमुग घराने कौन-कौन से दार रखना कत्थक कत्थक के प्रमुग घराने अगर मैं देखू एक बार चलिए तो गूगल पर दिखानी था इतने लिखली जैपुर लखनु बनारस इसके प्रमुकराने प्रमुकलाकर हमें इस्वरी परसाद, दुरगा परसाद, लक्षु महाराज, शंभु महाराज, बिर्जु महाराज, शितारा देवी, पंडित जैलाल, पंडित सितारा गिर्जादेवी जिनको ठुमरी कुईन कहते हैं, और सुबना नारण, ये इसके प्रमुक कौन हो जाएंगे भी या, कलाकर हो जाएंगे, ये कौन हो जाएंगे भी इसके, ये इसके प्रमुक कलाकर हो जाएंगे, ठीक है, चलिए, एक और फिर शियाद रखेंगे, तो भरत बारत के प्रमुग लोक नत्य भी आज रख लेते हैं कौन कों से लोक नत्य है जैसे इदार्यक ना गरभा का पर होता है गुजरात में डांडिया रासनत्य गुजरात में तरंगमेल गुवा में गुमर या गंगोर कहते हैं राजस्तान में यह गुमर है दार्यक ना गुमर है ना कालवेलिया राजिस्तान में चारवा हिमाचल प्रभाई गिद्दा पंजाब में दादरा उत्तर प्रदेश में जावारा मद्ध्रपदेश में गौर्मारिया चछतीसगड में आद रखना ये भारत के प्रमग लोकनत्त हो जाएंगे घरवा गुजरात दांडिया रास ग परंगमेल गोवा, गुमर या गंगुर राजिस्तान, कालवेली या राजिस्तान, चारवा इमाचल प्रदेश, बांगरा य गिद्धा पंजाव, दादरा उत्तर प्रदेश, जवार अमध्य प्रदेश, गौर मारिया च्छत्तिसगड, आपसे सवाल पूचा जाए बताओ, क आपको पताओ, उत्तर प्रदेश समधत, दादरा लोकनत, क्या बताओ, दादरा बताओ, उत्तर प्रदेश, दादरा किसे अब या उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ठीक है, चले, आलकाप जिसको जूमर कहते हैं, तो दादरेक ना, ये जूमर जारकंड में, ये जूमर है, और ये घुमर है अंतर है घुमर राजस्तान में होगा और जुमर जारकंड में होगा बिरहा जो जिसको जाट जाटे नत्य केते हैं बिहार में आपके में बिरहा होता है पाइका या डंडा जात्रा ओडीसा में होगा बागुरुंबा या भिहू नत्य असम में होगा, ठांगटा नत्य मरिपुर में होगा, कुम्मी नत्य तमिलनाडू में, बुट्टा बोमालू नत्य अंदर बुदेश में, कई कोटी कली या पडयानी केरल में, कोलकली केरल लक्षदीप में, जूमर पंजाब में, जूमर गुमर् राजिस्तान होता है धार रखना थिए चलाए की लिर्व Аगे बाद करों जैसे सवाल पूछ लिये के बाताओं बागीर움बा किस राजिका लोकनत्त है यह अगर आप के दोर हुगा राउत नाच यादव समझाए छतीजगर दुमहल नत्य वठल जंजाती दोरा जम्मु कस्मिर में पुगडी नत्य महारास्ट में गोवा के कॉंकडी तट में है ना एफ का मतलब फीमेल महिलाओं के दोर किया जाता है छेराओ नत्य मिजुरम में दलखई नत्य प्रास्टर बनोगे थोड़ा सब पने दमाग को जादा लेकर जाओ जादा किताब पढ़ो मेरे लाइबरीर में यहाँ पर कम से कम सो तो तो किताब रखी होंगी और पताने कितनी किताब पढ़ा ली फिर भी हमेसा ऐसा लगता है कि मैं कुछ नहीं आता मुझे कुछ नहीं नाच रातने को प्रण अगया गारे लाज प्रण द सब्स करह में है उन उसके बाद नहीं जखाए भी पर आएंगे दार रखना अब उसके बाद कि आप प्रमुग बाद दियंत्र सास्तिन ते प्रमुग दिवस होगे अब हम आएंगे दार रखना एक टॉपिक को जिसको हम कहते हैं भारत के अद्बुत मठ बारत में कुछ प्रमुग मठ हैं मठ समझते हैं जो बहुत धर्म से र दार रखना ठीक है प्रमुग मठ हों में अगर बात करेंगे जैसे एक होता दार रखना हमारा एक होता जैसे हमारा रूम टेक मठ तो रूम टेक मठ कहां पर याद रखना तो गंग टॉक शिक्किम है तो रूम टेक मठ कहां पर विया तो रूम टेक मठ हो जाएगा दार घंगटॉक की अगर बात की desp enfat, वै लिये LADAK में याद रखना । है अगर बात वी compromise सोथे हम इध मत की अगर मत कि जाएगी तो ले लर लद्दाग में याद रखना है मिस मत का हो जाएगा ले लाद्दाग में ऄदर रखना ठिक से गोंपा मठ का हो जाएगा लेल अद्दाक हो जाएगा गूम मठ का हो जाएगा तो दारजलिंग पस्चम बंगाल में क्या हो जाएगा गूम मठ हो जाएगा दारजलिंग पस्चम बंगाल में मिन द्रॉलिंग मठ हो जाएगा भी या नाम द्रॉलिंग मठ का हो जाएगा तो महसूर करना टग में नाम द्रॉलिंग मठ हो जाएगा दार रखना तो ये कुछ प्रमक मठ हो जाएगे अरे का गया भी या अरे रुपजा भई नाम द्रॉलिंग मठ ताबो मठ की अगर बात की जाएगी तो इस पीती घाटी हिमाचल प्रदेश में का हो जाएगा या ताबो मठ हो जाएगा याद रखना की मठ की अगर बात करेंगे तो इस पीती घाटी हिमाचल प्रदेश में हो जाएगा की मठ याद रखना फुगतालमठ की अगर बात करेंगे तो लद्दाक में हो जाएगा, फुगतालमठ हो जाएगा, लद्दाक में याद रखना, लद्दाक में क्या हो जाएगा, फुगतालमठ हो जाएगा, नोट कर लिजएगा, तो ये कुछ प्रमकुमठ हैं, अब एक वार में इसको बैक करत आप एक बार 12 सेन को पढ़ेंगे number आप पढ़ेंगे फुगतालमत बोलेगा कहां पर है फुगतालमत का पर हो जाएगा तो फुगतालमत हो जाएगे लद्दाक में नमबर दो जाध रखना की मठ तो की मठ का हो जाएगे स्पिती गार्टी हिमाचल बदिश में कीमठ कां वो جएगा स्पिती ङार्डटी हिमाचल बदीश में नामद रहु लिंग मत कां वो जाएगा थो में fianceूर करना तो में sleepingkind स्बस् kortर्नाटक में में western past करनाटक में या वही में रात करेंगा नामघ्याल नामघ्याल घूम्ट के वारें बात करेंगे बात करेंगे तो ले लद्दाग में क्या हो जाएगा थिक से गुमपा मत हो जाएगा हेमिस मत के बारे मात करेंगे तो ले लद्दाग में हेमिस मत हो जाएगा एंची मत के बारे मात करेंगे तो गंग टॉक्षिक्क में क्या हो जाएगा रूमटेक मत के बारे मात करेंगे तो टो गंग टॉक्सिक के में रूम्टेक मट हो जाएगा ठीक भहलो तो यह झातले आपके प्रमग हो जाएगउ यह प्रमकमट हो जाएगे इस बात को याद रखना दो नोगे आपको याद रहाए घॉा, यह झाली जरूर के नियस्ए में भतchesअ, इस लेवल के पेपर में फसते ही फसते हैं, मैं बहुत सारे टॉपिक के content आज आज आपके लिए बनाय हुआ दीर दीर आपको पढ़ा दोंगा, तीन टॉपिक तो मैं आपको करा दिए तेरो तीन टॉपिक में भारत के अदूत मठ करा दिए प्रमुख बात दिये, तो सास्तिनत करा दिये, प्रमुख दिवस करा दिये, अब हम पढ़ेंगे, अब हम पढ़ते हैं क्या भिया, बुक्स के बारे हम पढ़ेंगे, कुछ बुक्स हैं महत्पून, कुछ किताब हैं, उन किताबों को पढ़ते हैं भिया, अब किसको पढ़ें किसके बारे मी पढ़ने वाले हुआ है अब आप मिहाँ पर पढ़ने वाले है books한 author के बारे मी पढ़ने वाले हुआ है book And author on book and author सपढ़ेंगे दार रगना कज़वा कुछ किताबहें की उनके लेकाओ पुझाखेंगी सीधा सीधायाद करतेया चलना जैसे एक किताब एदार रखना Discovery of India तो Discovery of India पुस्ता के लेकर कौन हो जाएंगे तो यहाद रखना Pandit Jawaharlal Nehru तो Pandit Jawaharlal Nehru के आओ जाएंगे Discovery of India पुस्ता के लेकर को जाएंगे तो Discovery of India पुस्ता के लेकर Pandit Jawaharlal Nehru हो जाएंगे दार रखना और अगर आपसे सवाल पूचा जाए कि री डिस्कवरी आफ इंडिया पुस्तक के लेकर कोन हो जाएंगे तो री डिस्कवरी आफ इंडिया पुस्तक के लेकर कोन हो जाएंगे तो इसका उत्तर हो जाएगा मेगनात देसाई कोन हो जाएंगे तो री डिस्कवरी आफ इंडिय पुस्तक के लेका गो जाएंगे मेगनात देशाई डिस्कवरी अफ इंडिया पुस्तक के लेका गो जाएंगे जवालना नेरू री डिस्कवरी अफ इंडिया पुस्तक के लेका गो जाएंगे मेगनात देशाई discovery of India जो पुस्तर के में धारगना इसमें जवालना निरुजी एक concept दिया था अनेकता में एकता अनेकता में एकता तो इस सवाल पूचा जाता है कि अनेकता में एकता का जो concept है unity in diversity जो एक concept वो किस ने दिया था निरुजी ने दिया था discovery of India में और अनेकता में एकता जो है दान रखना ये भारत की विविदता को दर साता है किसको दर साता है तो भारत की विविदता को दर साता है किसको दर साता है भारत की विविदता को दर साता है किसको दर साता है भारत की विविदता को दर साता है याद रखना ठीक है भारत के परतम प्रथम प्रधानमंत्री सबसे जादा कारिकाल वाले अगर 24 में अगर मोदी जी अगर प्रधानमंत्री तीसरी टम में बन जाते हैं तो उनका कारिकाल और इनके बराबर लगवग पहुचेगा, ठीक है विया, चले, बताओ, ये बात किलियर होगी विया, बताओ एक बार यहा फिर मैं थोड़ा सा आगे चलता हूँ, फिर मैं थोड़ा सा आगे चलता हूँ यहां पर, ठीक है विया, कुछ और अच्छी चीज में आपके देखता रहे नहों, ताकि कोई भी चीज ऐसी नहों, जो आफसे छूटे नहीं जो, अति अगर कोई महत पूंचीज है, तो आफ से बिलकुल भी छूटने न पाए, ठीक है विया, वो आफसे बिलकुल भी छूटने न पाए, यह बहुत जादा जरूरी है, यह क्या है भी यह, बहुत जादा जरूरी है, हाँ, मैं इसी कवारी में करा था, जवालना नेरू का जो समाधी इस्तलह दार रखना, उसको सांती बन कहते हैं, तो उसको हम लोग सांती बन कहते हैं, दार रखना, जवालना नेरू का जो समाधी इस्तलह है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, तो उसको हम लोग सांती बन कहते हैं, यह मैं साच करा था, मैं लिगा ठीक है, चली, दूसरी पुस्तक आगे, Rediscovery of India पुस्तक आगे दार रखना, तो Rediscovery of India पुस्तक के लेकर कोन हो जाएंगे, यह मेगनात देसाई हो जाएंगे, एक किताब है, मुद्रा राक्षस, जो संस्कत में लिखेता है, दार रखना, इसके लिएक कोन हो जाएंगे, बोलो, विसाख दत्त, मुद्रा राक्षस के कोन हो जाएंगे, विसाख दत्त हो जाएंगे, मुद्रा राक्षस के कोन हो जाएंगे, विसाख दत्त हो जाएंगे देखना चाहोगे ़। भी और भी मुद्राराक्षस राखी तो मैं इस में पड़ा। मुद्रा राक्षस, यह किताब मैंने पढ़ी भी है, यह किताब मैंने पढ़ी भी है, यह किताब मैंने पढ़ी भी है, आप देखोगे तहाँ पर, यह दे रखा है, मुद्रा राक्षस, तो यह किताब है, मुद्रा राक्षस, विसाग दत की है, मैं लेके भी आया हूँ, ले चलेंगे, train to Pakistan, एक पुस्तर के दाहर रखना, train to Pakistan, एक पुस्तर के history of Sikh, the mark of Vishnu and other story, the voice of God and another story, खुस्तर के दाहर रखना, एक पुस्तर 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 के दाहर रखना, दसवीश मनट पच्छीश मनट क्लास और कर लेंगे कोई काम करना तो कर लो मुबाइल को चल ले दो कुछ ना कुछ दुमाग में आएगा न मुबाइल को चल ले दो ठीक है भी या चलिए इतियास का पिता केते इंहोंड ने पुस्तक लिए इन्होंड एक पुस्तक लिए थी हिस्टोरिका पुस्तक को दो लेकक हो जाएंगे उनका नाम हो जाएंगे कि होजेग clear που को को फिस्ट्री पुस्तक के लेकक माना जाएगा इस बात को याद इंडिका के बारें बात करेंगे तो मेगस्तनीज जिस ने मौर समाज का वरडन किया है उसकी पुस्ता का नाम क्या हो जाएगा इंडिका हो जाएगा दान रखना तो मेह घस्तनी स कि निकेटर का राज़ोता आगे बात करेंगे अर्तसास्त अर्थसास्त अचाहिए आपको बता मेगस्तनी सेलुकस निकेटल का राजदू तो था ही था लेकिन अगर आपसे पूचा है किसके दर्वार में आयता तो आपको बता ही चंद्रकुप तो मौरे के दर्वार में आयता इस बात को धार रखना चंद्रकुप तो मौरे के दर्व बताई ठीक है भी या बताई के लिए रहाँ है और इस तो एक सवाल भी पूछा गया था ना एक मट्रुक ना साइद पेपर में देखू मेरे पास पेपर होना चाहिए इसका कहा है भईया पेपर इस ते एक सवाल भी पूछा गया था ना एक मट्रुक जाओ पिछले वाले पेपर में पूछा गया था न, मैं भूल रहा हूँ, पंदर है होगा साइद कौन सा, 26 अगस्त है न, अच्छे तो जोगरफिक है जोगरफिक है नहीं होगा, ये होना चाहिए, ये वाला एक से पांच, एक से पांच, एक नुब जाओ, उसमें लिखा हुआ न, politics, adjust और, जिसके जुरूरत है बस वह यथ नहीं बिल रहा, अब भी बता है, अर्थसास को कितने भागों लिखा गया जरा बताओ कमेंट करके, मेरी दमाग सिस्के पूरा है पेपर में भी आया है, मैं आपको पेपर भी दिखा देता मैं आपको पेपर भी दिखा है तो जाद बढ़ी हा रहता ना, इसलिए मुझे थोड़ा समय सर्च कर रहा हूं इसको हाँ, यह रहा है ना, मिल गया सब रखा रहता है ना, बहुत सारी किताब है ना, मैं यहां पे पूरा एक दम से भरा पड़ा रहता है यह सब को यहां रख देता हूं तो यह सवाल जो है, नौभी दस्वी वर का यह मिल गया सवाल मुझे दान रखना है ना, यह वाला है तो इसमें यह सवाल पूछा भी गया था यह वाला, कोटेले का अर्थसास कितने अधिकरणों में विवाजित है तो 15 अधिकरणों में विवाजित है यह सवाल पेपर में पूछा गया था, नहीं, अरे वो तो अलग है, वो तो मुझे पता है, समस्की और वो तो पता है मुझे, लेकिन कोटेले के अर्थसास की बात कर रहा हू तो कौटलिक अर्थसास्त्र 15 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 अ पंद्रह अधिकरणों विवाजत है विवाजद नहीं सबस्क्राइए दॉन्हेरा avoiding पुठा जाय को अब बारता जो नीय HAVE बारा भी के दवारुटर या ने किसके दवारुब्ली के दौरा पुस्तक कि दौर्खना कोंने की विंगे रिंग है क्रात अर्जुनियchutz पुष्टक किसे दो लँका है पांड़नी के दो लखी है अर्थास के दो लखी है कोटलिख दौराि, कोटलिख साथा सु को यह 15 अधिकणों में वैजतर में भैजित किया गया, इंडिका को ओर लो ने वेगवस तइन लिखा देक चलिए , महाकावी को पतनजली ने लेखा, महाकावी नामकपुष्टक किस के दौरा लगी तो महा का भी नामत पुस्तक पतंजली के दौरा लिखे गई है महा का भी पुस्तक किसके दौरा लिखे गई है तो महा का भी पुस्तक दार रखना पतंजली के दौरा लिखे गई है वहीं कालिदास की रशना तो आपको पता है तो यह पुस्तक जो है किसके दार लेखेगी है कालिदास के दार लेखेगी है तो विक्रमोर वर्षियम भी कालिदास के दार लेखेगी है तो दार लेखना ठीक है भिया ठीक है भिया चले आगे बात करेंगे आगे देखेंगे तो आधी पुराण जो जैन गरंत रिसवदेव के दस जन्मों का वड़न जिसम मिलता है दार लेखना आधी पुराण एक पुस्तक है तो आधी पुस्तक है पस आधी पुराण को किस ने दाल लिखा गया जिन से गईधे शर्क का वडन के भरन कि भारतीय चकित्सा का विश्वकोस कहा雜ाता है कुशाणवंस्क राजवेद थे, कुशाणवंस्क जो राजवेद थे, चरक द्यार रखना और इनोंने क्या लेकिया। और इसमें यह उन्होंने हड्डियों की संक्या तीन सौ बताई थी इन्हीं में इन्होंने हड्डियों की संका कितनी बताई भीया, 300 बताई है, वैसे जनरली कितनी होती है, 200 होती है दान रखना, ठीक है भीया, चलो, किलियर भीया, दान रखना, चरक को दान रखना, प्राचीन सल्य चिकित सका आ गया है, चरक को क्या कहते हो, तो चरक को सल्य च पुस्तक के दान रखना रतनावली नागनन्द इन तीनों पुस्तकों को हर सुवर्धन ने लिखाता जो पुष्च बूती बंसका आ जाता हर सुवर्धन पुस्त बूती बंसका राज आता हर सुवर्धन उसने पृधर से का रतनावली नागरंद को लिखाता दान रखना हर्सवर्धन की राजदने क्या आती आपको पता थानेश्वर लेकिन इसने अपनी राजदने थानेश्वर से कहां पर पहुंचा दी कन्योज में पहुंचा जिसमें तीन राज आते दा रखना गुर्जर्पतियार रास्टगूट और पाल अंतुरु से कौन जीते हैं। पतिहार जीते हर्सचरित द्यार रगना हर्सचरित जिसमें हर्सवर्धन की जीवनी को लिखा गया है और कादंबरी हर्सचरित जो हर्सवर्धन की जीवनी है और दूसरी पुस्तक है कादंबरी इन दोनों पुस्तकों को बांडवटन लिखा है जो हर्सवर्धन के दर्वारी कवीते नोट कर लीजेगा जो हर्सवर्धन के कौंतर भी या दर्वादी कवीते दार रखना तो हर्सवर्धन के दर्वादी कवी का नाम था बार्डवत्ट हर्सवर्धन के दर्वादी कवी का नाम था बार्डवत्ट हर्सवर्धन के दर्वादी कवी का नाम था बार्डवत ठीक भी या चलो पंचितंत्र पुस्तक के लेका कौन हो जाएंगे विश्नु सर्मा हो जाएंगे पंचितंत्र पुस्तक के लेका कौन हो जाएंगे विश्नु सर्मा हो जाएंगे दार रखना किराता अरजुनी पुस्तक कौन बताईदे भी भार भी जाद रखना ठीक कौन ब विक्रमंग देव चरित के लिए कारण कोई हो जाएंगे विलहण हो जाएंगे नाट शास्त्र मेरा भी आपको वताय था भरत्मुनी के द्वा लिखा गया जिसमें सास्त्री नत्यका उल्लेक हूलेक सबसे पहले किया गया नाट सास्त को किसके दौर लिखा गया है भरत मुनिक के दौर लिखा गया है जिसमें सास्त्री नत्त का सवसे पहले लिख किया गया और कुंते भिया आचारे नंदी के सवर के दौर एक पुस्तर लिखी ती अभीने धरपन क्या होता है तब हमने आपको अभिने धर्पन के बारे में बिताता है अभिने धर्पन एक पुस्तर के जिसका नमें आचारे नंदी के सर के दौर लेखी है किसके दौर आचारे नंदी के सर के दौर लेखी है किसके दौर आचारे नंदी के सर के दौर लेखी है याद रखना ठीक है कामसूत्र पुस्तर को किसके दौर लिखा गया है वात्सयान को द्यादन लिखा गया है कामसूत्र पुस्तर को किसके दौर लिखा गया है विया तो वात्सयान के दौर लिखा गया है कामसूत्र पुस्तर को मरक्ष कटिकम मरक्ष कटिकम जिसमें मिट्टी का खिलो ना किसके दौर लिखा गया है? सुद्रक के दौर लिखा गया है किसके दौर लिखा गया है? सुद्रक के दौर लिखा गया है बताओ, किसके दौर लिखा गया है? सुद्रक के दौर लिखा गया है मैंसे जो भी मुझे यूटूब पे लाइव देख रहे हैं इस वक्त मैं उन सभी को कहना चाहँगो जीवरमन आप पढ़ाय लगाई खूब गरिये दवा के खूब पढ़ाय लगाई करें खूब पढ़ते रही है मुस्कराते रही जितनी चीज़ों का पढ़ोगे उतना बढ़िया रहेगा तो इस सारी किताबें में पढ़ता रहता हूँ ठीक हैं इस सारी किताबें में पढ़ता रहता हूँ कोई दिक्का तो नहीं आगे बढ़ें आगे बढ़ते हैं सब अगला है मिताक्षरा मिताक्षरा हिंदू कानून से संबन देते हैं मिताक्षरा और इसको विज्ञाने सुर के दार लिखा गया मिताक्षरा को किसके दार लिखा गया तो मिताक्षरा को दार रखना हिंदू कानून के वारे मिताइ गया और उसके वारे मिताक्षरा को ठीक भी याद कर लो बड़ी महतपुने मिताक्षरा क्या भी है मिताक्षरा बड़ी मेहत्त पुन है इस बात को आप याद रख लेना है ठीक है भी है और इस पुस्तक में क्योंगे हिंदू कानून से संबनुदित है तो दा हर रख लेना इसमें पढ़ लिजये का कि इसके अनुसर पुत्र के जन्म से ही पितागी संपतिर उसका अधिकार माना जाता है मेताक्षणा जो हिंदु कानूम से शंबने पुत्र की संपत्ति पर अधिकार माना जाता है इस पुस्तक इनसार अधिकार माना जाता है तो पिता की संपत्ती पर पुत्र का अधिकार है मिताक साक इनसार जनम से दार रखना और हिंदू उत्राधिकार अधिनियम जो 2005 में जो संसुदन लाए गया दार रखना एक आपने सुनाओ का हिंदू उत्राधिकार अधिनियम आय अधिकार बताया गया महिलाओं का भी महिलाओं का भी पिता की संपत्ती पिता की संपत्ती पर अधिकार तो महिलाओं का भी पिता की संपत्ती पर अधिकार जो बताया गया वो इसी पुस्तक के बियाब पर बताया गया दान रखना और यह जो हिंदु उत्रा अधिकार अधिन हो जाएगा इस बात को धान रखना एक मिताक्षरा की जैसी एक और पुस्तक है जिस पुस्तक का नाम जाद रखना है दाय भाग याद रख लेना मेरे दोस्तों बड़ी महत्तकूर है मिताग सराग जैसी एक पुस्ताग हो रहा है जिसका नाम क्या हो जाएगा दाएबाग जिसका पुस्ताग हो लिखा जी मुतवाहन के दौरा जी मुतवाहन जी मुतवाहन द्यान रखना तो एक लेकर को है दाएबाग के जिनका नाम है जी मुतवाहन और ये कहते हैं दान रखना कि पिता की मरत्यू के बाद ही पुत्र का संपत्य पर अधिकार माना जाएगा दोनों तीनों चीज़ आद होगी तो एक वर कमेंट में यस लिख देना कि दोनों तीनों चीज़ आद होगी तो ठीक है भी यह तोड़ा सा वहतर रहेगा बागी आपकी ओमर जी भी ठीक चलो आगे चलेंगे दारगना, बुद्ध चरित, जिसमें बुद्धों की रामाइड इसको कहते हैं, गौत्म बुद्ध के जीवन का जिकर की आगे दारगना, इसको अस्व गोस के दर लिखा गया जो कनिस्क का राज कभी था, कनिस्क का राज कभी था, अश्व गोस दारगना, ज उसने चरक शाहिता ले की थी, नहीं, कुछ थान ऐसा ही भूल गया कि मैं, हाँ, कनिस्क ही तो राजवेते चरक ठीक है, चलो, बहुत बढ़िया, आगी चलेंगे, ठीक है भिया, तहार रेकना, ठीक है, आगी चलेंगे, कनिस्क आपको पता, ये सवाल तो पूछा जाता है, पेपर में विग विता हुए, और जो रेसं मार्ग पर नियंतरन स्थापित करने वाला सहासक लुए, सिर्पादिकारम म्मल साहित की पुस्तक है, सिर्पादिकारम, जिसको किसके तोरा लिखा गया, इलांगो अडिकल के दौर लिखा गया, किसके दौर लिखा गया तो इलांगो अडिकल के दौर लिखा गया, सिलपाद इकारम पुस्ता को किसके दौर लिखा गया, इलांगो अडिकल के दौर लिखा गया, यहाद लिखा गया, ठीक भीया, चलिए, आगे चलें बताओ भीया, कोई दिकत ने हर चीज़ का में देखता है रहता हूं महत्मुन महत्मुन चीज़ है जितनी भी है वो सब में आपको चीज़ों को यहां पर लिखा दोंगा समय आपको चीज़ों को यहां पर लिखा दोंगा ठीक है भी तो इसमें कोवलन नामक व्यापारी की कहानी याद रखना कोवलन नामक व्यापारी की कहानी दे रखे हैं भी दोस्तों किसमें सिलपाद एकारक में इसमें बताए गया कि यह जो कोवलन नामक व्यापारी है इसकी पत्नी होती है और यह एक कंडगी इसकी पत्नी का नाम है कोवलन में बताए गया कि कंडगी जो है इसकी पत्नी का नाम ह अधारग ना यह कहते हुआ कि यह कि जो है उस नर्तकी का नाम है कुछ ऐसा उस नर्तकी से प्रेम करने लग जाता है इसमें नाम मैंने लिखा हूँ लिखा है क्या हूँ या मादवी है ना मादवी नामक नर्तकी से प्रेम करने लग जाता है तो मादवी नामक नर्तकी से प्रेम करने लग जाता है उसकी इसमें कहानी है सिल्प आधिक आरव में दारखना इसके विपाख्ष में एक और किताब लिखी की दारखना जिसका नाम क्या हो जाएगा मने मेखलई अगर आप से पूचा जाए मड़ मेखले पुस्ता के लिए का कौन हो जाएंगे दारगना, इस सब सबाल BPSC पूछे जा सकते है दारगना, तो मड़ मेखले पुस्ता को लिखा गया दारगना, इसको लिखा गया सीतले सतनार के दौरा, किसके दौर लिखा गया सीतले सतनार, सीतले सतनार, सीतले सतनार के इसमें क्या बताइगना बैटी, जो ये ना रगुन 210 नामक ब्यापारी था जो अपनी पत्नि कंड की से जगढ़ा होने के बाद, जी परिम करता है और उस प्रेम में इनकी एक बेटी होती है तो दान रखना को वलन और माधवी की बेटी की कहानी उसमें माधवी इन धोनों की जो गएटी हुई है उस बेटी की कहानी इसमें दे रखी है प्राचीन कहानी है और दोनों ही Tomorrow महाकाब हैंक काउंट होते हैं मड़ी मेखलाई और सीतले सतनार की सवरी माफकरी के सिल पादिकारम और इलांगो अडिगल की ठीक भीया चली आगे बात करेंगे कोई दिक्कत हो नहीं है याद कर लेना ठीक भीया चली आगी चलेंगे राज तरंगडी पुस्तक को किसके दोर लिखा गया है करहण के दोर लिखा गया है कसमीर के इतियास की जानकर इसमें मिलती है कसमीर का इतियास इसमें हमें को पता चलता है तो कसमीर का इतियास हमको इसमें पता चलता है दार रगना किसमेर राज तरंगडी पुस्तक में कसमीर का इतियास हमको पता चलता है तिरू कुरूल जिसक के दर लिखा गया है शंपनवासवदता भास के दर लिखा इस के दर लिखा गया है बाड़ा साहित लाशनों ने किया पड़ा साहित काम है तो किसके दार लिखी गई है शुपनवासवदत्ता भास के दार लिखी गई है तेरे नाटे करोने लिखें काली दास से भी पहले आये बड़ा उनका संस्क्रत साहित में बड़ा नाम है भास का तो कभी ऐसा मन करें तो पुस्तकों को पढ़ लिया करिए जैसे शुपनवास गुनाध्यों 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 गुन आपको पता है रामाइड आपको पता है महर्सी वालमिकी के दौर लिखा गया महर्सी वालमिकी के दौर लिखा गया रामाइड दार रगना तो रामाइड किसके दौर लिखी गया तो रामाइड दार रगना तो रामाइड किसके दौर लिखी गया तो रामाइड दार रगना राम है इस वात को दार रगना है, ठीक भीया, चलिए आगे चले भीया, चलिए आगे देखेंगे महा भारत के बारे हम देखेंगे, तो महा भारत का पुराना नाम क्या है, जैसे हैं ता ये बात ध्यान रगना, विश्वका सबसे बड़ा महा काब है, मुगल बादसा अकवर ने फार्सी बासा में इसका अनुबाद करवाया, रजम नामा, जिसका अरत महा भारत के रच्पास कोन है, महा भारत के रच्पास हो शाह नामा पुस्ता को किसके दोर लिखा गया है फिर दोसी के दोर लिखा गया है मेहमूद गजनभी के दरवारी लेकता फिर दोसी आद रटना फिर दोसी मेहमूद गजनभी का था तुजुके बावरी है इसको बावर नामा आतम गता है किसके दा番 आपة बावर के दाना बावर नमा बावर के दाना तो अंगता तुर्की ने भाजारि अब्दलर्यम् समय अन्वद कर Damn क्यिताब अधन जिसको अलबरूणी के दाना वाला पुरानों का अध्यन करने वाला पहला मुसलमान को कुन ता द्नता अफुरानों का दधन करने वाला मुसल गूता हुत अलбरुनी ताfed लिखना कुन थै? अल्लबरुनी पुरानों का दन करने वाला पहला मुसलमान था किताब लेहन का के खcktर हुमायू नंभार वावर ईक्लिक हुमायु दुरून नह गुडवाइनामा बुगोल उगोल सब सांकिकी गढ़ना है तीसरे पार्ट में पदमावती के लेका कोन है तो मलिक मुहम्मद जाएंसी पदमावत अखरावट 84 वेक्षणों की वारता यह पुस्ताक के लेका कौन हो जाएंगा भी है अब मलिक मुहम्मद जाएंसी मालगुडी डेस, दा डार्क रूम, माई डेस, पेंटर ऑफ साइंस, आरके नारायन, देवदास, चरतीन, सरत चंदर, चटोपाद है, सरत चंदर, चटोपाद है, थोड़ा रेपिट पढ़ते हैं, आगे आगे, चंदर कांता के लिए का कौन है, देव की नंदन खत्री हो जा अगे लेकर कौन हो जाएंगे, यस पाल हो जाएंगे, अंटोल्ड स्टोरी, कंफर्टेशन विद पाकिस्तान, बी-म कॉल के दार लिखा गया, बी-म कॉल आपको पता है, और उस समय है, जो भी एक मूवी भी आयती, क्या नाम उनका, मॉनिक्स हो, उनके समय थे, बी-म कॉल अंटोल्ड स्टोरी, कंफर्टेशन विद पाकिस्तान, ये बी-म कॉल के दार लिखा गया, डिवाइन लाइफ, शिवानंद के दार लिखे एक पुस्तक है, डिवाइन लाइफ, शिवानंद, इंडिया आफ्टर नेरू जजमेंट, कुलदीप नयर, कुलदीप नयर के दार रगना, गीत गोविंद के लेका कौन हो जाएंगे या, जैदे हो जाएंगे, गीत गोविंद के लेका, एरिया ओफ डार्कनेस, पुस्तक को किसके दार लिखा गया, वी एस नाइपल के दार लिखा गया, वाइस ओफ रिडम पुस्तक को किसके दार लिखा गया, नैन तारा सेगल के दोरा Death of a city कागस्ते कैनवास 49 days यह पुस्तक Amrta Pritam के दोरा लखी किए Amrta Pritam Amrta Pritam को आप जानते हैं Amrta Pritam को भी है Amrta Pritam मदला बहुत अच्छी और और यहने बहुत अच्छी चीज़ें लेकिए Amrta Pritam के दोरा मुझे इनकी और काफी अच्छी लगती है इनका एक अच्छी किताब भी मेरे पास है Amrta Pritam मैं तुम्हें फिर मिलोंगी बहुत अच्छी सायर भी रही है बहुत अच्छी लेकिगा हुई है Amrta Pritam ठीक भी है चलिए आगे चलेंगे Amrta Pritam ठीक है इनकी एक प्रिता और भी मेरे पास में Amrta Pritam की जिसका नाम है रसीदी टिकट रसीदी टिकट ये भी Amrta Pritam की रसीदी टिकट ये भी मेरे पास है पढ़ते रहना चाहिए कहने का मतलब ये कुल मिला करके ठीक है भी है सारा दिन पढ़ाई पढ़ाई के लावा दूसरा कोई नहीं मेरे पास option भारत भारती ये दार रखना मैत्री सन्ट गुप्त के दार लिखे गिए भारत भारती भारत भारती किसके दार लिखे गिए मैत्री सन्ट गुप्त के दार लिखे गिए कुल सी यशु धरा बहुत अच्छी किताब है बुद्ध बगवान बुद्ध और यशु धरा की बारी में बताएगा इसमें चित्रांगदा, गीतांजली, विसरजन, गाड़नर, गोरा, पॉस्ट ऑफिस, किंग ऑफ चैंबर जरा लखना है गूरदेव, रभीना, टेगुर के दार लखना है. स्रंगार सतक, नीति सतक, वैरन नी शतक ये सह भरत हरी के दार लखना है सारे किता पेपर में पुछी जा सकते हैं नो स्पिन शेड वॉर्ण के दोरा लिखी गिए थर्ड पिलर रगुराम राजन के दोरा अभीफ रिष्ट्री ऑफ टाइम स्टेफन होकेंस वाई आयम हिंदू ससी थरूर डायरी ऑफ यंग गल एनी फ्रैंक एनी फ्रैंक कानी खता हूँ और यह क्या हुआ यह वाइट वाइट यो दे रखा दा बंदू इसे काम चलेगा यह चेक लेता हूँ यहां पर कुछ प्रोब्लम है कैसमे बोलो समझ में कुछ कुछ यह आ रही है कि नह आ रही है सब ऐसी चल रहा है मामला बोलो भाईया आना चाहिए कोई बाद ने इसमें दिखकत है कुछ पीड़ी में चलो कोई बाद ने लास्ट में रहा है पीड़ी में दिखकत है यह पेज में सटा देंगे कोई बाद ने इसमें पीड़ी में दिखकत आ गई खुलनी पार हो जिए हैंड कर रहा है यहां सही है सिस्टम हैंड कर गया बहुत ज्यादा पेज की पीड़ी होगी ठीक है चलो एक काम कर लेते हैं आज की क्लास को तनहीं रख लेते हैं आप भी लोग थोड़ा सा और आज इसमें पर लेते हैं इसके बाद थोड़ा सा आगी देख लेंगे कुस्थ देख कुसमें करवर कर गया बाप्रीबाप हो गया गया फिलो लो कर गया हैं कर गया सटम बिब tego system रहा है चलो एक बार कोई ने स्कॉप देखेंगे तो आज की क्लास को ही पर रख लेंगे चलो ठीक है भी या ठैक्यो